डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में आ, हम लोग डिस्कस करेंगे जो क्लास नाइन्थ में जो इकोनॉमिक्स का पहला चैप्टर है, the story of village Palampur. तो इसके जो एक्सरसाइज के क्वेश्चंस आंसर्स हैं एनसीईआरटी के, हम लोग इस वीडियो में उसको उन क्वेश्चंस आंसर्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है, every village in India it's surveyed once in ten years, हर दस साल में सर्वे होता है। During the census and some of the details are presented in the following format. और जो डिटेल होती है वो कुछ फॉर्मेट में रहती है। Fill up the following based on the information on Palampur. Palampur की जो इन्फॉर्मेशन है उसके बेस पर आपको ये फिल करना है, उसकी लोकेशन क्या है, उसका total area of the village क्या है और टोटल लैंड यूज जो हेक्टेयर्स में जो है वो क्या है। तो ये जो है उन्होंने कॉलम दे रखा है कि यहाँ पर आपको जो टोटल लैंड एरिया है वो इरिगेटेड कितना है, नॉन इरिगेटेड कितना है और वहाँ क्या क्या फैसिलिटी थे, एजुकेशनल में क्या फैसिलिटीज़ है, मेडिकल की क्या फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, मार्केट, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, कम्युनिकेशन और नियरेस्ट टाउन कौन सा है। तो इसका जो आंसर है वो हम यहाँ पर देखेंगे कि टोटल जो है, जो लोकेशन जो है अगर गांव की हम बात करें तो ये है बुलंदशहर डिस्ट्रिक्ट में है, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में ये सिचुएटेड है। Total area of the village अगर हम बात करें तो 226 हेक्टेयर्स है। लैंड यूज की अगर हम बात करें तो जो कल्टीवेटेड लैंड है ये जो है इरिगेटेड लैंड 200 हेक्टेयर है और अनइरिगेटेड कल्टीवेटेड लैंड कुछ भी नहीं है। और land not available for cultivation, area covering dwelling, roads, ponds, grazing ground, जो आ, ऐसा एरिया जो रोड में कवर है या रहने की जगह जिनमें है या घास के मैदान है या तालाब है, वो टोटल जो है वो 26 हेक्टेयर के बराबर है। एजुकेशनल लेवल की अगर हम बात करें तो एक हाई स्कूल और दो प्राइमरी स्कूल वहाँ पर हैं। मेडिकल की अगर हम बात करें तो एक प्राइवेट डिस्पेंसरी है, एक प्राइमरी हेल्थ केयर है, एक जो है जो गवर्नमेंट के द्वारा चलाया जा रहा है। मार्केट की अगर हम बात करें तो दो मार्केट है, एक रायगंज है और एक शाहपुर मार्केट है। Electricity supply, most of the houses have electricity connection, electricity powers all the tubewells in the fields and is use for various small business. Communication की अगर हम बात करें तो वेल कनेक्टेड नेबरिंग विलेजेस हैं। रायगंज जो है वो तीन किलोमीटर पर है। Proper transportation including bullock carts, tonga, bogies carrying jaggery, also motor vehicles like motorcycle, jeep, tractor and trucks are available for easy transportation. और जो सबसे नियरेस्ट जो टाउन एरिया है वो है शाहपुर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है modern farming methods required more inputs. जो जो आधुनिक तकनीक है खेती करने की उसमें ज़्यादा इनपुट्स जो है वो ज़्यादा लगते हैं, यानी इनपुट्स का मतलब ये समझ लीजिए कि जिनसे खेती जो है वो की जाती है। Which are manufactured in industry, do you agree? तो इसका आंसर है yes, it is correct to say that modern farming methods required more inputs which are manufactured in the industry. जैसे ट्रैक्टर है, हार्वेस्टर है, थ्रेसर है, सारा इंडस्ट्री में बनता है। It is because modern farming methods use a high yielding variety seed. H Y V seeds जो होते हैं, तो एच why we seeds जो है वो उस वो यूज होता है। These seeds require both chemical fertilizers and pesticides. और ये जो एच why we seeds होते हैं इनको ज़्यादा केमिकल और फर्टिलाइजर्स और पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड चाहिए होता है। Agriculture implement, implementation like tractors and proper irrigation facilities like electric tubewells and all these elements are manufactured in industry. सारी चीज़ें इंडस्ट्री में बनती हैं। However on the other hand traditional farming methods use a relatively low yielding variety seeds. High yielding की बजाय लो यील्डिंग वैरायटी सीड्स का यूज होता है। And use of cow dung and other natural manures as fertilizer. Fertilizer, fertilizer की जगह पर केमिकल की बजाय जो है वो काउ डंग को यूज करते हैं और जो अदर जो है वो नेचुरल चीज़ें हैं, which is, which is why they are less dependent on the industrial output, और इसकी वजह से वो इंडस्ट्रीज पर कम डिपेंडेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है how did the spread of electricity help farmers in Palampur. Palampur में इलेक्ट्रिसिटी के बढ़ जाने की वजह से किसानों का क्या फ़ायदा हुआ? तो spread of electricity help the farmers of Palampur as it help in the transformation of the irrigation system of the village. Irrigation जो है वो आसान हो गया क्योंकि अब ट्यूबवेल से और जो है जो सिंचाई पहले जो है वो पॉन्ड से होती थी वो अब ट्यूबवेल से होने लगी। The farmers earlier used Persian wheels to draw water from the well and irrigate irrigate small fields, और पानी को ला करके गाँव कुएँ से निकाल करके और फिर सिंचाई होती थी, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर ख़त्म हो गई। But after the spread of electricity electric tubewells replaced these Persian wheels. जब इलेक्ट्रिसिटी आ गई तो जो इलेक्ट्रिक ट्यूबवेल्स थे उन्होंने उसको रिप्लेस कर दिया पर्शियन व्हील्स को। The first tubewell was installed by the government but later private tubewells were also settled by the farmers resulting in the cultivation of the entire 200 hectares of irrigated land by the nineteen seventies. 1970 तक सभी जो लैंड थी वो पूरी इरिगेटेड लैंड हो गई और उस पर खेती की जाने लगी।
फोर्थ क्वेश्चन है, is it important to increase the area under irrigation, why? So answer है इसका जो है, it is important to increase the land under irrigation because farming is the main source of income for the maximum part of the population in India and only less than 40% of the land is cultivated in the country. तो बहुत सारे लोग जो है वो एग्रीकल्चर पर डिपेंडेंट हैं, बट केवल 40% ही इंडिया की जो टोटल लैंड है वो, अम, कल्टीवेशन के लिए जो है वो अवेलेबल है और, अम, अच्छी लैंड है। तो ये जो है एरिया जो है कल्टीवेशन का जो एरिया है वो बढ़ाया जाना चाहिए। जैसे गांव में बहुत बड़ी फैमिली होती है, फिर भी छोटी सी, अ, जो है खेती की जो ज़मीन होती है उसी से वो सर्वाइव करते हैं। Farmers are dependent on the elect-, erratic monsoon season, and if the rainfall is less, farmers are bound to suffer a major loss. So if water is provided for irrigation to the farmers for a large portion of land, it would give better output and make more land cultivable in India, and also encourage farmers to take up new far-, newer farming method with the fear of, uh, uh, suffering loss. तो जो है जो फार्मर्स हैं अगर जो है वो, उन, वो जो चूँकि मानसून पर डिपेंड रहते हैं और मानसून अच्छा होता है तो अच्छी फसल होती है। मानसून अगर ख़राब हो जाता है, अम, अगर, अगर मानसून जो है वो ख़राब हो जाता है, रेनफॉल लेस हो जाता है, तो फार्मर्स जो है वो उनको भी मेजर लॉस होता है। सो ये वाटर अगर प्रोवाइड कराया जाता है तो जो लैंड है वो कल्टीवेशन के लिए लैंड जो है वो बढ़ जाएगी और जो किसान हैं वो भी अच्छे से खेती कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, construct a table on the distribution of land among the 450 families of the Palampur. Palampur में जो 450 फैमिलीज हैं उनके पास जो लैंड है वो कितनी कितनी है। तो अगर हम लैंड की बात करें कि जिनके पास बिल्कुल भी लैंड नहीं, यानी जो लैंडलेस हैं वो 150 फैमिलीज़ हैं, जिनके पास 2 हेक्टेयर से कम ज़मीन है वो 240 फैमिलीज़ हैं, और जिनके पास 2 हेक्टेयर से ज़्यादा ज़मीन है ऐसी केवल 60 फैमिलीज़ हैं। तो इस तरीके से 450 फैमिलीज़ में ये डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लैंड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why are the wages for farm labourers in Palampur less than minimum wages. जो फार्म, जो पालमपुर है वहाँ के जो फार्म वेजेस हैं, लेबर हैं, उनकी जो है जो मजदूरी है वो मिनिमम मजदूरी से कम क्यों है। There are many landless farm labourers who are paid less than the minimum wage in the Palampur. The government declared wage farm labour 300, 300 रुपये गवर्नमेंट ने डिसाइड किया पर डे के लिए। Compensation for the work among the farm labourers is a very high, which is very why people agree to work for the lower wage. चूँकि कंपटीशन बहुत है, ज़्यादातर लोग काम करने वाले हैं और जो है कम काम है, तो इसलिए लोग कम पैसे पर भी काम करने को तैयार हो जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in your region talk to two labours, choose either farm labours और labour working at a construction site, what wages do they get. कितनी मजदूरी उनको मिलती है और क्या उनको कैश मिलता है या उनको और काइंड में मिलता है, और क्या उनको रेगुलरली काम मिलता है या वो उधार में जो है ज़िंदगी जीते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है ये आप जो स्टूडेंट्स हैं उनको आप लोगों को अपने नियर बाई एरिया से दो तीन लोगों से ऐसे बात करके इसको फाइंड आउट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, What are the different ways of increasing production on the same place of land? Use examples to explain. क्या तरीके हैं जिनसे आप उतनी ही ज़मीन पर ज़्यादा उत्पादन कर सकते हैं। To grow more than one crop on a piece of land during the year is known as a multiple cropping. तो मल्टीपल क्रॉपिंग क्या है? एक ही जो है ज़मीन पर एक टाइम पर ज़्यादा फसल उत्पादित करना। It is the most common way of increasing production on a given piece of land. ये सबसे जो मल्टीपल क्रॉपिंग है ये सबसे आसान तरीका है दी हुई ज़मीन पर ज़्यादा उत्पादन करने का। The best example uh, of this is cultivation in Palampur. The Palampur jowar and bajra grow during the rainy season, followed by potato between October and December and during the winter season. Wheat is sown in the field. The main reason for this well developed system of irrigation. Irrigation अच्छा होने की वजह से जो वहाँ के लोग हैं पालमपुर के, वो एक साथ ज्वार बाजरा भी उगाते हैं और उसी के साथ में जो है वो आलू की खेती भी कर लेते हैं और साथ में जो है वो विंटर के सेशन में और जो है गेहूँ जब बोया जाता है तो उसी के साथ में जैसे गेहूँ ऊपर निकलता है, पोटैटो नीचे होता है, तो वो दोनों फसल एक साथ जो है वो पैदा कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है describe the work of a farmer which with one hectare of land. एक हेक्टेयर लैंड अगर किसी फार्मर के पास है तो वो क्या-क्या काम उसमें कर सकता है। तो एक hectare land will be called a small farmer, एक छोटा फार्मर कहलाएगा जिसके पास एक हेक्टेयर की ज़मीन होगी। Since the area of our cultivation is small, the outcome may also be not be high. So in order to be able to yield land the best possible way to farmer needs money. Farmer को जो है जम, ज़मीन पर अच्छी खेती करने के लिए उसको जो है वो पैसे चाहिए होंगे। This money is borrowed from a money lender. वो मनी लेंडर जो है उससे वो पैसा uh, जो है वो बारो किया जाता है, उससे मनो मनी लेंडर से वो पैसा बोरो किया जाता है। At a high interest rate, बड़े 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 इंटरेस्ट रेट पर, हाई इंटरेस्ट रेट पर, ऊँचे इंटरेस्ट रेट पर। And at times may also have to work as a farm labourer for the money lender. Once the farm is cultivated, The the produce has to be divided for personal use and for selling in the market. जब खेती हो जाती है तो वो जो खेती से उत्पादन होता है उसको दो भागों में बांटा जाता है। एक भाग जो होता है वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए होता है और दूसरा जो है पर्सनल यूज के लिए होता है और दूसरा जो होता है वो सेलिंग इन द मार्केट के लिए होता है। So whatever profit is earn the farmer has to usually give it away to the money lender. जो भी प्रॉफिट वो कमाता है वो क्या करता है, वो usually give it away to money lender, जिससे उधार लिया होता है उसको दे देता है। And little sum of money is left for the use of the farmer himself. और बहुत कम पैसा किसान के पास अपना बचता है जिसको कि वो फर्दर यूज कर सकता है। The only help a small farmer get is that of his family members. तो ये जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनसे केवल उसको हेल्प मिल पाती है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, how do the medium and large farmers obtain capital for farming. जो बड़े किसान हैं और जो uh, मध्यम किसान हैं उनको खेती के लिए पैसे कहाँ से मिलते हैं। How is it different from the small farmers, और ये स्मॉल फार्मर्स कैसे अलग है। तो large and medium farmers sell surplus farm product part of their product, जो उनके पास एक्स्ट्रा प्रोडक्ट होता है उसको मार्केट में ले जाकर के सरप्लस प्रोडक्ट को बेच देते हैं, इससे उनको पैसा मिलता है। A part of the earning is saved and kept for buying capital for the next season, और उसमें से जो पैसा बचता है उसी पैसे से वो फर्दर आगे जो है वो खेती करते हैं। इसके साथ साथ में जो आ, कुछ जो फार्मर्स हैं जिनके पास small small farmers and loan at the high interest rate and get back the amount by the next season, और कुछ लोग उसी में उसी पैसे को छोटे किसानों को हाई इंटरेस्ट रेट पर जो है उधार दे देते हैं और सेशन जो है जब फसल कटती है तो वो पैसा वो हाई इंटरेस्ट रेट के साथ वापस ले लेते हैं। Thus they are able to arrange for the capital for farming for their own saving. Some farmers might also use the saving to buy cattle, trucks or to set up shops. कुछ लोग जो पैसा बचता है उस पैसे का यूज जो है वो पशुओं को खरीदने में करते हैं, या जो है ट्रक खरीद लेते हैं, या जो है कुछ दुकान वगैरह खोल लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, on what terms did Savita get a loan from the Tejpal Singh? Would Savita's condition be different if she could get a loan from the bank at a low interest rate? ये पूछ रहा है कि सविता को लोन कहाँ से मिला था और तेजपाल सिंह से जो है वो जो लोन मिला था वो क्या सविता की कंडीशन अलग होती है अगर वो लोन तेजपाल सिंह की बजाय वो बैंक से लिया गया होता। तो Savita got a loan from Tejpal Singh at the rate of interest at twenty four percent for four month and also had to work for Tejpal Singh as a farm labour. यानी तेजपाल सिंह से जो लोन लिया तो एक तो 24 परसेंट इंटरेस्ट पे करना है और साथ में तेजपाल सिंह के जो है जो फार्म है, जो उसका जो खेत है उसमें लेबर के रूप में काम भी करना है at the wage of hundred rupees per day during the harvest season. जिस समय जो है वो कटाई वगैरह हो रही होगी उस समय सौ रुपये पर डे के हिसाब से सविता को और तेजपाल सिंह के यहाँ काम करना है।
The case would have been different if Savita would have taken the loan from a bank. अगर सविता ने बैंक से लोन लिया होता तो उसकी कंडीशन जो है वो दूसरी होती, क्योंकि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो लेस होता और रेट ऑफ इंटरेस्ट लेस होने की वजह से सविता के पास जो है पैसा ज़्यादा बचता। What was asked by the Tejpal Singh and also she would have been able to pay complete attention to our own field during the time of harvest. और चूंकि तेजपाल सिंह से पैसे लिए थे इसलिए उसे अपनी खेत छोड़ करके तेजपाल सिंह के खेत में काम करना पड़ता था। अगर उसने तेजपाल सिंह से पैसे ना लिए होते तो वो अपने खेती पर, अपने जो है जो खेत है उस पर भी ध्यान दे सकती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, talk to some old president in your region and write a short report on the changes in the irrigation and changes in the production method in last thirty years. अपने आसपास के जो बुजुर्ग हैं, जो बड़े लोग हैं, उनसे आप पूछे कि पिछले तीस सालों में जो सिंचाई और जो है जो खेती है इसमें क्या-क्या परिवर्तन हुआ है, क्या-क्या चेंजेस आए हैं। तो ये आपको करना है, अपने जो है आसपास पूछ के लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the non farm production activities taking place in your region. अपने आसपास ऐसी एक्टिविटीज़ लिखनी है जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड भी हो सकती हैं और नहीं भी हो सकती हैं। नॉन फार्म एक्टिविटी जो एग्रीकल्चर में जो है नहीं है बल्कि उससे रिलेटेड हो सकती हैं। तो डेयरी, एक तो डेयरी फार्मिंग है, ट्रांसपोर्टेशन है, जनरल स्टोर है, शॉप, फिशिंग है, माइनिंग है। ये कुछ जो है एक्टिविटीज़ हैं जो नॉन फार्म एक्टिविटीज़ जो है वो कहलाती हैं। एक क्वेश्चन है, can be done so that more non farm production activity can be started in village. तो क्या जो है जो है जो गांव है, क्या वहाँ पर नॉन फार्म एक्टिविटीज़ जो हैं, क्या वो ज़्यादा नॉन फार्म एक्टिविटीज़ की जा सकती हैं, शुरुआत की जा सकती है। तो to promote more non farm production activities in villages the following steps can be taken. Loan must be available for people at lower interest rate so that they can start up the non farm activities. लोगों को सस्ते रेट पर जो है वो पैसा उपलब्ध होना चाहिए जिससे वो लोग नॉन फार्म एक्टिविटीज़ को जो है वो प्रारंभ कर सकें। Proper market should set up so that the produced goods can be sold. आस आसपास प्रॉपर मार्केट होना चाहिए। प्रॉपर मार्केट होने से फ़ायदा क्या होगा कि वो जो प्रोडक्शन करेंगे उस प्रोडक्शन जो है जो प्रोड्यूस करेंगे उस गुड्स को वहाँ पर क्या कर सकते हैं, बेच सकते हैं। The concerned authorities must set up better transportation between cities and villages so that the produced goods can be transported to the cities and more money can be earned through the non-farming activities. और जो अथॉरिटीज़ हैं, जो वहाँ के जो है लोकल अथॉरिटीज़ हैं, चाहे वो पंचायत के हों या तहसील के हों, तो उनको ये चाहिए कि वो जो है ट्रांसपोर्टेशन अच्छा करें जिससे कि गांव में जो चीज़ें पैदा की जा रही हैं उन चीज़ों को सिटी में जो है वो ले करके बेचा जा सके और पैसा जो है वो नॉन फार्म एक्टिविटी के ज़रिए कमाया जा सके। तो ये इस तरीके से जो है नॉन फार्म एक्टिविटी जो है वो हैं। तो ये कुल फोर्टीन क्वेश्चंस हैं जिनको हमने डिस्कस किया है और इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.